ओम शांति। मेरा नाम Karan Singh Dadwal है और मैं कॉलेज से रिटायर्ड एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। ये उन्नीस सौ बानवे के करीब की बात है कि जब हमारे जीवन में एक अद्भुत परिवर्तन हुआ और हमारा शिमला डिस्ट्रिक्ट में हम रहते थे, तो वहाँ की आशा बहन जो है वो हमारे संपर्क में आए और एक प्रदर्शनी लगी हुई थी, उसमें ये कहा जा रहा था कि भगवान जो हैं वो धरती पे आ चुके हैं। तो जैसे कि आत्मा को प्यास थी उस ईश्वर को मिलने की, तो वो मन को एक लगा कि सचमुच ये हमें आ, कुछ यहाँ से मिल सकता है। तो हम शाम को सेंटर पे पहुँचे, हमें बुलाया गया और सेंटर में आके हमें उन्होंने थोड़ा सा ज्ञान की बातें बताई और कहा कि ब्रह्मा के तन से शिव भगवान जो हैं वो आए हुए हैं और अपना परिचय दे के हमारे सुख शांति का हमें वर्षा दे रहे हैं। तो कहा कि आप नित्य प्रति हमारे यहाँ आएंगे। तो ये तो एक बड़े ही हमारे प्रति आशा बहन ने जो बताया कि आप जो हैं आत्मा हैं और आप शिव बाबा के बच्चे हैं, तो जो बातें उन्होंने बताई उस वक्त बहुत सारी बातें हमें थोड़ी उलझाने वाली लगीं, क्योंकि हम तो कृष्ण को भगवान मानते थे, दुर्गा माता को भगवान मानते थे, तो इस तरह के विष्णु को भगवान मानते थे। इस तरह का बहुत सारे दुविधाएं हमारे मन में पड़ गईं। तो सोचा कि चलो देखते हैं कि क्या होता है। तो तीन चार दिन के बाद तो बहुत सारी बातें हमारे दुविधा आने लगी। फिर हमने ब्रेक कर लिया और जब हम नहीं जा रहे थे तो हमें एक मैसेज आया कि भाई आप आइए और आपको आप क्यों नहीं आ रहे हैं। हमने कहा आप जो जहाँ बातें बताते हैं वो हमें थोड़ी सी और तरह की लग रही हैं, हम तो कृष्ण को भगवान मानते हैं। तो आशा बहन ने बताया ओके आप अभी कुछ दिन हमारे बड़े दीदी आने वाले हैं, वो आएंगे तो वो आपसे बात करेंगे और आप क्लास मत छूट करिए बंद, और आपको जो अच्छी चीज़ें लगती हैं वो आप धारण करिए। फिर वहाँ एक और बहन थी, उन्होंने हमें कहा कि आपको जो चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं उनको आप साइड में रख दीजिए और जो अच्छी लगती हैं उनको आप धारण करते जाइए। बस वो दिन था, एक चमत्कार जैसे हुआ कि हमें वो बातें धीरे धीरे सारी की सारी समझ आने लगीं और एक परिवर्तन हमारे जीवन में आने लगा। हमें बहनों की जो मीठी बोली थी और जो उनका जो व्यवहार था और उनमें जो अपनापन दिख रहा था, उससे हमें ऐसा लगा कि सचमुच ये यहाँ पे सच्ची आध्यात्मिकता शिक्षा जो है वह मिल सकती है। तो हमने आना शुरू कर दिया और दिसंबर मास नज़दीक आने वाला था और हमें मधुबन जाने का भी चांस उसी वर्ष ये दो महीने में ही मिल गया। और मधुबन जाके तो बाबा से मिले, हाल के ओम शांति भवन में हमने सबसे पहले बाबा से मुलाकात की और उसके बाद तो फिर हमारे जीवन में परिवर्तन आता गया और दिल ने एक निश्चय कर लिया कि यही है जिसकी हमें तलाश थी और अब हमें इसी सेवा में लग जाना है। तो जब हमने ये सारी बातें अपने युगल को बताई, बच्चों को बताई, परिवार को बताई, तो वो भी हैरान रह गए, अचंभे में पड़ गए कि ये तो कृष्ण को नहीं, पूजा नहीं करेंगे, हमारे साथ पूजा पाठ नहीं करेंगे, ये चले जाएंगे। तो हमने कहा ऐसा नहीं है, हम घर में रहेंगे और हम ज्ञान योग भी करेंगे और आप भी हमारे साथ आइए। तो शुरू में तो हमारी युगल आती रही, मगर उनका थोड़ा विरोध सा रहा, मगर बाबा ने जैसे हमें परिवर्तन किया तो बाबा ने हमें साथ भी दिया, तो हमारा परिवार भी हमें सहयोग देने लगा। वो ज्ञान में कितना चलता है, कितना मानता है, मगर उसने हमारा परिवर्तन किया और हमारे हमें को सेवा का मौका दिया। और फिर उसके बाद तो जैसे एक झड़ी लग गई, हम एक से एक अच्छा अच्छे मौके मिलने लगे, बाबा के पास बार बार जाने का मौका मिला और जहाँ सेवा के चांस मिलने लगे। और हमारे हमने एक और परिवर्तन जो अपने में देखा कि जो हमें जो मेरा प्रोफेशन था, कॉलेज में हम पढ़ाते थे, तो बच्चों को भी हमारी इस शिक्षा का प्रभाव पड़ने लगा, वो भी हमारी बातों से बहुत संतुष्ट होने लगे। उनको भी हम वैल्यू एजुकेशन की बातें अपने लेक्चर में बताने लगे, उनको भी हम बताने लगे कि कैसे हम अपने को शुद्ध शांत रख सकते हैं और अपने जीवन को परिवर्तन कर सकते हैं। तो उनको भी हमने प्रेरणा देने की कोशिश की और एक ग्रुप लेके हम ओआरसी में भी गए। पैंतीस बच्चों के ग्रुप को हम एक ऑल इंडिया लेवल का कॉन्फ्रेंस था उसमें भी लेके गए। बच्चे बहुत प्रभावित हुए। आशा दीदी ने हमें बहुत प्यार किया और बहुत ज़्यादा हमें प्रोत्साहित किया कि आपने बहुत अच्छा काम किया है, बच्चों को लेके आए हैं। उसके बाद फिर हम कभी भी बाबा से दूर नहीं हुए और बाबा हमारे दिल में बस गया और फिर दिन प्रतिदिन हमारे में परिवर्तन आने लगा। जब हमारा शिमला से ट्रांसफ़र हुआ तो नई जगह में जब हम आए तो पुराने टीचर जब हमें मिलते थे तो वो हमें एक कम्प्लीमेंट देते थे, हमें बहुत खुशी होती थी। वो कहते थे करण भाई आप वो नहीं हैं जो पहले थे, वो कहाँ करण भाई कहाँ जिसको हम मिलते थे। दरअसल हम बहुत क्रोध करते थे पहले, तो क्रोध करने के कारण हमारा जो है व्यवहार जो था उनके प्रति बहुत ही अशुभ रहता था, छोटी छोटी बात पे उलझ जाते थे हम। मगर जैसे ही बाबा के हम बने तो उन्होंने कहा आपका बहुत परिवर्तन हुआ है। तो उनको मैंने कहा भाई जो हम पहले करते थे वो हमने थोड़ा सा परिवर्तन किया है, हमने अपना खान पान जो है जो चेंज किया है।
अब हम मीट, शराब, अंडे अंडे, मछली, सिगरेट, बीड़ी नहीं खाते हैं और अब हम शुद्ध सात्विक भोजन करते हैं। उन्होंने कहा ये तो बड़ी अच्छी बातें हैं। तो मैंने कहा अच्छी बातें हैं तभी तो हमने अपनाई हैं और हमने इसको अपने हट से नहीं छोड़ा है, ये प्यार से मोहब्बत से बाबा ने हमसे छुड़ाया है। तो इस इन बातों का उन पे बहुत प्रभाव पड़ने लगा और फिर हमारी धर्मशाला में ट्रांसफ़र हुई, जहाँ हमें उमा दीदी से जो ज्ञान की पालना, योग की पालना और जो हमारे स्थूल और सूक्ष्म हर तरह की समस्याओं का समाधान हमें जहाँ मिलने लगा, तो परिवार हमें सहयोग ही नहीं देने लगा, वो हमारे साथ आने भी लगा और हमारे बच्चे भी हमारे साथ आने लगे और इस तरह से हमें और हमारे जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ। मैं अपने, मैं ये बताना चाहता हूँ कि विद्यार्थियों के को आज जिस चीज़ की ज़रूरत है वो यही है कि वो जो हमारी शिक्षा में आध्यात्मिकता की कमी, आध्यात्मिकता की जो कमी जो झलक रही है वो आ सकती है अगर उनको भी ज्ञान और योग की शिक्षा उन्हीं के द्वार पे इंस्टीट्यूट में मिले और वैल्यू एजुकेशन के नाम पे मॉरल एजुकेशन की शिक्षा तो छोटे बच्चों में देने का प्रबंध सरकार ने किया ही है, मगर उसमें बहुत सारी चीज़ें जो है और इनकारपोरेट की जा सकती हैं, जिसका कि हम प्रयत्न भी करते रहते हैं, स्कूल और कॉलेज में जाके बच्चों को, टीचर्स को मिलके करते हैं, मगर फिर भी अभी बहुत काम करना बाकी है और बाबा की प्रेरणाओं से, दीदियों बहनों की प्रेरणाओं से हम ये काम आगे बढ़ाने का अब हमने दृढ़ संकल्प भी किया है। और हमारा ये भाग्य भी है कि जो समय अब हमारे पास बचा है, जो तन मन धन समय संकल्प श्वास हमारे पास अवेलेबल है, वो ज़्यादा से ज़्यादा हम इन सेवा में कार्य में लगाएंगे और यही हमारा अब लक्ष्य भी है, क्योंकि इसी से हमारा परलोक भी सुधरेगा, हम मनुष्य से ब्राह्मण और फरिश्ता और देवता भी बनेंगे और इस तरह से हम जो है अपने जीवन को, इस जीवन को भी सुधार रहे हैं और अगला जीवन भी सुधार सकते हैं। और हमारे से, हमारा जीवन को देख के और भी बहुत सारे जो है वो आ, आ, बहुत लोगों को प्रेरणा जो है मिल सकती है। मैं यही आशा करता हूँ कि सभी आत्माएं कम से कम एक बार, कम से कम एक बार इस ज्ञान योग की आ, को धारण करें और अपने जीवन में थोड़ी सी जो बातें इनको समझ आती हैं वो जीवन में लाएं, तो उनका जीवन में एक बहुत ही अद्भुत परिवर्तन जो है ज़रूर होगा, अवश्य होगा। ओम शांति।